Hindi Club में फिर से आपका एक बार स्वागत है। ये वीडियो विशेष रूप से बिहार STET से संबंधित है। जैसा कि आप जानते हैं कि बिहार STET में रीजनिंग से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं, उसी का एक महत्वपूर्ण टॉपिक आयु से संबंधित प्रश्न पूछे गए हैं। सारे प्रश्नों को एक एक करके डील करेंगे, आसान भाषा में आपको समझाया जा रहा है। एक बार देख लीजिएगा, निश्चित रूप से एक या दो नंबर आज आपके फिक्स हो जाएंगे। ध्यान से समझिएगा, एकदम इजी स्टेप में समझा रहे हैं, कोई रूल नहीं, कोई फॉर्मूला नहीं, आराम से हल होगा। ये सारे प्रश्न पूछे गए हैं bihar STET में, बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, पूरा क्लियर जरूर देखिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। इसमें देखा जाए तो प्रश्न है फिफ्टी, फिफ्टी जो लिखा गया ना ये क्वेश्चन, तो ये पूछा गया प्रश्न है पचासवें नंबर पे है, किसी ना किसी सेट में आपको मिल जाएगा, किसी अभ्यर्थी के द्वारा ही भेजा गया है, उसे हम हल कर रहे हैं। और ये कहीं पे भी इस तरह का वीडियो मुझे नहीं लगता मिलेगा। अब वीडियो बन जा रहा है आज, आज ना, तो आज के बाद निश्चित रूप से ये फार्मूला चारों तरफ फैल जाएगा और उसके बाद मिलना स्टार्ट हो जाएगा। ये अलग तरह का आ, हम बताएंगे आपको। थर्ड आई एक होता है बनाने का, वो चीज़ फार्मूला इसमें लगाएंगे हम। चलिए प्रश्न पढ़ते हैं। पिता और उसके पुत्र की आयु का मध्यमान सत्ताईस वर्ष है। अठारह वर्ष बाद पिता अपने पुत्र की आयु से दोगुना होगा, उसकी उनकी वर्तमान आयु है, यानी वर्तमान आयु बताना है। इसमें हम बता दें कि जो हल हम करने जा रहे हैं वो डायरेक्ट ऑप्शन से हम उस प्रश्न का हल करेंगे। चलिए देखते हैं कि कैसे ये प्रश्न हल होता है। सबसे पहले प्रश्न पढ़ लेते हैं हम। पिता और उसके पुत्र की आयु का मध्य मान सत्ताईस वर्ष है। आपको पता होना चाहिए कि मध्य मान कैसे निकालते हैं। जैसे मैं इसका मध्य मान निकालना हो, सत्ताईस वर्ष जो लिखा गया है, तो एक तो लिख दिया पिता हमने, पिता मतलब फादर, पिता मतलब फादर, एफ लिख दिया, पिता को हमने माना एफ, और बट्टे में, बट्टा नहीं, बट्टा का नहीं है, ये मध्यमान का है, को पिता और पुत्र की आयु लिखा गया है। यानी मध्यमान अगर निकालना हो, मध्य लिख दिया हमने, एम म लिख दिया, यानी मध्यमान हो गया। तो मध्यमान निकालने के लिए पिता और पुत्र यानी एफ प्लस एस बटे हम दो करेंगे तो ये हमें रिजल्ट मध्यमान के रूप में कितना देता है बाबू, सत्ताईस देता है। सेम फॉर्मूला आपने समझ लिया। पिता पुत्र को जोड़ेंगे, बट्टे में इनकी संख्या जितना होती है ना, दो है तो बट्टे में दो बराबर सत्ताईस, यही मध्यमान निकालने का फॉर्मूला होता है। जो संख्या है तो संख्या को जोड़ दीजिए, जितना उनका काउंट है नीचे में उससे भाग दे दीजिए, ये मध्यमान निकालने का तरीका है। तो ये मध्यमान निकलता है तो कितना आता है, सत्ताईस। तो रूल नंबर एक ये है, और रूल नंबर दूसरा इन्होंने लगाया है कि अठारह वर्ष बाद, कितने साल बाद, अठारह, अठारह वर्ष बाद लिखा है तो बाद वाले को हम इंडिकेट करते हैं अठारह प्लस से।
को 18 वर्ष बाद हमें क्या प्राप्त होता है? को 18 वर्ष बाद प्राप्त होता है कि पिता अपने पुत्र की आयु से दोगुना होगा। पिता जो होगा, पिता मतलब फादर जो होंगे वो पुत्र की आयु से दोगुना होगा, यानी टू एफ हो जाएँगे, टू एफ हो जाएँगे। ये किससे? कुछ सन की तुलना में, यानी बेटे के तुलना में ये दुगुना हो जाएँगे। अगर ये एक्स है तो ये बाबू कितना हो जाएगा? टू एक्स हो जाएगा। तो टू एफ भी हमने लिख दिया, ऐसे भी लिख सकते हैं टू एक्स अनुपात एक्स, ऐसे भी लिख सकते हैं। यानी दो फॉर्मूला हमें प्रूव करना होगा, यानी 18 जोड़ के तो जोड़ेंगे तब तो ये टू एक्स हो जाएगा, एक क्या हो जाएगा आपका मान एक्स हो जाएगा। अब इसमें फॉर्मूला बैठा देना है किसी भी ऑप्शन पे कि ये दोनों चीज़ सिद्ध हो जाए, दोनों चीज़ क्या हो जाए, सिद्ध हो जाए। इसको ऐसे भी गुणा करके लिख सकते हैं, 27 को इसमें गुणा कर लीजिए ताकि बट्टा में ही नहीं रहे। यानी अगर इसका उम्र जोड़े एफ प्लस एस, यानी बेटे का और बाप का दोनों आदमी का उम्र जोड़ते हैं तो ये हो जाएगा सात दूनी चौदह, ये दोनों को हमने गुणा कर दिया क्योंकि ये बट्टा में होता है वो नीचे में, नीचे से ऊपर में गुणा हो जाता है, तो ये दोनों को गुणा किया हमने तो एफ प्लस एस बराबर चौवन। ये थोड़ा सा डिफिकल्ट वाला क्वेश्चन हमने इसलिए पहले रखा है, दूसरा मध्य मान आपको नहीं मिलेगा, थोड़ा सा डिफिकल्ट है, ये समझने की कोशिश कीजिए। कुछ नहीं किया हमने, पिता और पुत्र का आयु का मध्यमान सत्ताईस दिया है। तो मध्यमान ऐसे निकालते हैं कि जो भी आपका संख्या होता है दोनों को जोड़ दो, बट्टे में दो कर दो, उसके बाद मध्यमान प्राप्त हो जाता है। उसी तरह हम एफ प्लस एस बट्टे दो कर दिया है, बराबर में सत्ताईस हो गया। तो इसको जो बट्टा दो है ना, इसको इस इधर हम लेके चले गए ताकि आसान तरीके से देखें। तो आसान तरीके में ये हमें प्राप्त हुआ कि पिताजी का जो उम्र है और जो बेटे का उम्र है दोनों को जोड़ेंगे तो कितना आएगा बाबू, चौवन आएगा। दोनों को जोड़ेंगे तो कितना आएगा, चौवन आएगा। तो यही दो फॉर्मूला हमें क्या करना, प्रूव करना है कि या दोनों को जोड़ने पे चौवन आ जाए, यानी तो अठारह जोड़ के इतना हमें प्राप्त हो जाए, यानी दोगुना उम्र हो जाए। यही दो फॉर्मूला प्रूव कर देंगे, आपका आंसर आ जाएगा। यही दो फॉर्मूला प्रूव करना है किसी भी ऑप्शन पे बैठा के। अब देखिए सबको जोड़ के देखिए, तो सबको जोड़ेंगे तो बयालीस और बारह सबको जोड़िएगा तो आपका चौवन आएगा। बयालीस बारह कितना होता है, चौवन होता है। चालीस चौदह कितना होता है, चौवन होता है। तीस और चौबीस कितना होता है, चौवन होता है। और जो भी आगे का संख्या है ये दोनों को जोड़ेंगे तो कितना आएगा, मेरे के आठ छः चौदह, ये भी चौवन होना चाहिए। तो पहला फॉर्मूला हमको प्रूव करने की जरूरत नहीं है, सारे ऑप्शन में जोड़ वाले में सारे ऑप्शन ठीक देता है, लेकिन अनुपात वाले में दिक्कत करता है। अनुपात वाले में क्या दिक्कत करता है, ये टू एक्स लिखा है बट्टे में एक्स लिखा है, यही ना। ऊपर में क्या हो गया, ये फादर हो गए और ये एक्स कौन हो गया, ये एक्स हो गया आपका सन। एफ लिख देता हूँ ऊपर में ताकि दिक्कत नहीं, ये हो गया एम एस। ध्यान से समझिएगा, बहुत इजी है, डायरेक्ट आंसर आ जाएगा। अब ये किसी भी ऑप्शन पे बैठा के ये प्रूव कर देना है।
ऑप्शन पे बैठाना है कैसे, तो इसमें अठारह जोड़िएगा, क्योंकि अठारह वर्ष बाद वाला ये फॉर्मूला है, अठारह जोड़ के। को अगर बारह अठारह जोड़ते हैं, यहाँ हम रख देते हैं बारह और अठारह कितना होगा बाबू, को बारह अठारह कितना होगा, को अठारह तो आठ दो दस के जीरो हाथ में एक, और एक एक दो और एक हासिल आया था तीस। बारह अठारह कितना होता है बाबू, तीस होता है। अब बयालीस में अठारह जोड़ेंगे कितना आएगा, तो बयालीस में अठारह जोड़िए तो आठ दो दस के जीरो हाथ में एक, और चार एक पाँच एक छः, चार एक पाँच एक छः। इसमें हमने क्या किया, अठारह जोड़ दिए, क्योंकि अठारह साल के उम्र के बाद ये टू एक्स बटे एक्स आना चाहिए, यानी ये दुगुना होना चाहिए। कहने का मतलब क्या है, इसका दुगुना होना चाहिए। ये एक है तो ये दो होगा, ये दो होगा तो ये ऊपर में कितना होना चाहिए, चार होना चाहिए, और ये नीचे में चार है तो ऊपर में कितना होना चाहिए, आठ होना चाहिए। इस तरीके का होना चाहिए। अब यहाँ पे आप काट के देखिएगा, क्या ये कट जा रहा है? जी हाँ, ये दुगुना ही है। कैसे दुगुना है, तो तीस से कम तीस, तीस दूनी साठ, यानी पहला जो ऑप्शन है डायरेक्ट ये फिट कर रहा है ऑप्शन को। ध्यान से समझिए, पहला जो ऑप्शन है बयालीस और बारह, ये डायरेक्ट जो भी मेरा दूसरा कंडीशन है इसको फुलफिल कर रहा है। इसका मतलब करेक्ट आंसर आपका बयालीस बारह होगा। करेक्ट आंसर कितना होगा, बयालीस बारह होगा। हो सकता है आपको दिक्कत लग रहा हो, लेकिन दूसरे प्रश्न पे चलेंगे तो आसानी तरीके से समझेंगे। फिलहाल आपको काट के दोबारा हम समझा देते, अगर समझ गए होंगे तो थोड़ा सा स्किप कर लीजिएगा, नहीं तो क्या करेंगे इसे दोबारा ध्यान से देखिएगा, फिर से हम बता दे रहे हैं, एक बार और देख लीजिए। पहला फॉर्मूला हमने जोड़ के इनका चौवन निकाला था, सबका चौवन निकल गया, ठीक है। दूसरा फॉर्मूला पे हमने कहा था कि 18 वर्ष बाद, यानी 18 जोड़ेंगे, जो भी वर्तमान आयु है, ये क्या है वर्तमान आयु, इसलिए इसको जोड़ रहे हैं 18 से। तो 18 जोड़ के हमें प्राप्त क्या हो, तो नीचे में क्या हो, नीचे में एक हो और ऊपर में दो हो, नीचे में एक हो ऊपर में दो हो, क्योंकि ये दुगुना हो जा रहा है, दुगुना हो जा रहा है, यानी इनका उम्र सीमा अगर एक है तो ऊपर में कितना होगा, दो होगा, नीचे में कितना हो, नीचे में आपका दो हो तो ये कितना हो, चार हो, यानी जब भी काट के लेके आए तो ये कितना हो जाए, दो बटे एक के रूप में आ जाए, दो बटे एक के रूप में आ जाए। इतना पता चल गया। अठारह जोड़ेंगे तो कितना आ जाए, दो बटे एक के फॉर्मूला में आ जाए, ठीक है, इसी फॉर्मूला पे ये आ जाए। अब सबको अठारह जोड़ के करेंगे, जैसे पहले का आंसर तो आ गया, दूसरे को भी देख लेते, हो सकता है आपका ये सर दूसरा का आपने नहीं जचा, दूसरा का भी आ जाएगा, नहीं आएगा बाबू, देखो कैसे। अठारह जोड़िए, चौदह में अठारह जोड़ेंगे कितना आएगा, चौदह में अठारह जोड़ेंगे कितना आएगा, तो लिखिए नीचे आएगा, चौदह में अठारह जोड़ेंगे तो कितना आएगा, तो नीचे लिखना है, को ये हो जाएगा आठ चार बारह के दो हाथ में एक और एक एक दो एक तीन, यानी बत्तीस आ गया। चलिए चालीस में भी अठारह जोड़िए, चालीस में अठारह जोड़ेंगे ये हो गया आठ और चार एक पाँच, अंठावन हो गया। अब इसको काटिए, क्या ये दो बट्टे एक के बारे में आ रहा है? आएगा बाबू कभी आएगा? काट के देखिए ना, खुद से काट के देखिए, मुझसे क्या कटवाइएगा, खुद से काट के देखिए, नहीं काटना मैं काट के देखा तो ये हो गया सो, दो से काटते हैं आसान भाषा में, सोलह दूनी बत्तीस, ये हो जाएगा दो दूनी चार, और ये दो दूनी चार है, ये दो दूनी चार, यहाँ आ गया अठारह, उनतीस, नौ दूनी अठारह, उनतीस काटिए ना। मुझे काटना होता ना कि ये दो वाला को डायरेक्ट इससे भाग करके देखता कि आ रहा है कि नहीं, दो बार में कट रहा है कि नहीं। यहाँ दो से गुणा करता है डायरेक्ट, दो दूनी चार, तीन दूनी छः, ये चौंसठ होता है तो कट जाता है, चौंसठ नहीं है, नहीं कटेगा, तभी एक बटे दो आएगा, दो बटे एक आएगा। क्लियर? इसी तरीके से तीसरे वाले को जांचिए, इसी तरीके से चौथे वाले को जांचिए और निश्चित रूप से आपको करेक्ट आंसर मिल जाएगा। कुछ करना ही नहीं है, केवल देखना है और टिक करना, आगे बढ़ना है। ये दो तीन बार प्रैक्टिस कीजिएगा ना तो निश्चित रूप से आ जाएगा। इसका कोई भी सॉल्यूशन हम आपको नहीं दे रहे क्योंकि इतना ईजी स्टेप तो कभी होता ही नहीं है, कोई बताएगा भी नहीं। देखिए सीता और गीता वाला कहानी, एक है सीता, ये अनुपात वाला है, ये बहुत ईजी तरीके से बनेगा। एक है सीता और एक है गीता, एक है सीता और एक है गीता, और इनका उम्र का अनुपात दिया है तीन बट्टे चार। इनका उम्र का अनुपात कितना दिया है? तीन बट्टे चार। देख लीजिएगा यहाँ सात है, नीचे चौदह है। अब इसी पे बनाना है कि थोड़ा सा ऑप्शन डिनेट होते हैं, लेकिन ऑप्शन लेके बनाएंगे हम। सीता का उम्र कितना है को देखिए, ऊपर वाला ऊपर के साथ जाता है, नीचे वाला नीचे के साथ जाता है। याद रखिए, ऊपर वाला ऊपर के साथ जाता है, नीचे वाला नीचे के साथ जाता है। यानी सीता का उम्र तीन वर्ष, गीता का उम्र कितना? चार वर्ष, काटने के बाद। यानी इसमें कुछ गुणा किया जाएगा दोनों ऊपर नीचे में, लेकिन उनका उम्र तीन ही होगा, लास्ट में काट कूट के लेके आएंगे तो। और गीता का उम्र कितना होगा? चार ही होगा। क्लियर समझ गए? अनुपात में है दोनों की आयु का गुणनफल, यानी दोनों को अगर जोड़, गुणा करें, यानी एस और जी को, सॉरी सॉरी सॉरी, इसको क्या, आ, क्या गलती हुआ बताइए, कोई बताएगा क्या? कोई बताएगा क्या गलती हुआ था? पहले एस लिखना था मैं। अब दोनों को अगर हम गुणा करें, ये कंडीशन एक हो गया, दूसरा कंडीशन के लिए दोनों को अगर गुणा करें, यानी एस गुणे जी करें, एस गुणे जी करें तो मुझे कितना प्राप्त हो? अड़तालीस। अब उनकी आयु का योग ज्ञात करें, यानी एस प्लस जी बराबर वाट, ये हमें बताना है। बन जाएगा आपसे, ऑप्शन लेके बना दीजिए, खड्डे बन जाएगा। नहीं बनता है आपका ये सर गुणा वाला है, नहीं समझ में आ रहा, कुछ नहीं करना बाबू। इसमें केवल किसी संख्या से ऊपर नीचे, एक ही संख्या से ऊपर नीचे हमको गुणा गुणा करना है, और इस गुणा मतलब तीन से किसमें गुणा करें और इससे किसमें गुणा करें, और जो भी रिजल्ट आएगा दोनों को आपस में गुणा करेंगे तो अड़तालीस आ जाना चाहिए। अगर आ गया तो निश्चित रूप से आपका आंसर मिल जाएगा। नहीं समझ में आया? अड़तालीस सर क्या गुणा करें, चार से गुणा करेंगे चार चौको सोलह हो जाएगा, ये चार त्रिका बारह हो जाएगा, बारह सोलह गुणा करेंगे बहुत ज़्यादा संख्या हो जाएगा। सर क्या करें समझ में नहीं आ रहा, कुछ नहीं करना बाबू, बहुत ईजी है। देखो कैसे, ये हो गया अड़तालीस, इसका निकाल लेते हैं क्या, इसका निकाल लेते हैं, ये एलसीएम जैसे निकालते हैं ना वैसे ही निकाल लेते हैं। देखो कैसे, अब ये सबसे छोटी संख्या दो से भाग देते हैं, तो दो दूनी दो से नहीं भाग देते, इसमें तीन और चार है ना, तो पहले हम तीन से भाग दे देते हैं। जो यहाँ संख्या दिया है ना उससे भाग दीजिए पहले, आराम से उससे कट जाएगा। तीन से भाग दीजिए, तीन से भाग देंगे तो तीन से भाग देने पे ये आएगा आपका कितना, तीन एकम तीन और इधर चला गया अठारह का छः त्रिक अठारह। और फिर कितना से भाग देंगे, चार से भाग देंगे, चार से भाग देने पे चार चौका सोलह। अब ये देखिए तीन हो गया मेरा, ध्यान से समझिएगा, तीन हो गया मेरा, चार हो गया, तीन हो गया, ये चार हो गया। अब बचा चार को, चार को दो में तोड़ेंगे तो दो दो आ जाएगा। अब देखिए अब इसमें संख्या क्या बचा, तो तीन चार तो लिखा हुआ है लेकिन दो दो नहीं लिखा हुआ, दो दो इसमें लिखा हुआ नहीं लिखा हुआ, यानी अगर हम दोनों संख्या यहाँ भी दो और यहाँ भी दो गुणा कर दें तो निश्चित रूप से ये फुलफिल हो जाना चाहिए। अब आप कहिएगा सर दो दो गुणा क्यों कर रहे हैं, आप ये निश्चित रूप से कहिएगा, यहाँ मैं दो लिखता हूँ और यहाँ दो लिखता हूँ, यानी ऊपर में दो से गुणा क्यों करें, नीचे में दो से गुणा क्यों करें, इसलिए गुणा करते हैं क्योंकि इसमें किसी न किसी संख्या से हमें गुणा करना होगा और जब भी गुणा करना होगा तो ऊपर नीचे एक ही संख्या से गुणा करते हैं, इसलिए हमने इसका क्या निकाल लिया, एलसीएम निकाला। एलसीएम निकालने पे हमको क्या आया, तीन और चार तो मिल गया, तीन चार लिखा हुआ है। अब इसमें दो और दो से अगर हम गुणा करें, ऊपर भी दो से गुणा नीचे भी दो से गुणा करें तो हमारा आंसर आ जाएगा, यानी एस का कितना हो जाएगा, एस का तीन दूनी छः हो जाएगा और जी का कितना हो जाएगा, गीता का उम्र कितना हो जाएगा, वो चार दूनी आठ हो जाएगा। अब दोनों को गुणा करो कितना, आठ छक्का अड़तालीस आ गया, ये वाला आ गया, दोनों प्रूफ हो गया कि नहीं, आठ छक्का अड़तालीस और ये छः बटे आठ को तोड़िएगा अगर तीन बटे चार आ जाएगा कि नहीं, आ जाएगा। तो आपका उम्र निकल गया। एस का उम्र कितना है बाबू, सीता का उम्र है छः वर्ष, गीता का उम्र कितना है बाबू, आठ वर्ष है। अब दोनों को जोड़ निकालो, दोनों का घटाव निकालो, दोनों का कुछ भी निकालो, निश्चित रूप से आंसर आ जाएगा। दोनों का योग निकालना आठ छः चौदह आंसर होता है। अब इसमें जहां भी चौदह होगा वो बिल्कुल आंसर सही हो जाएगा। कुछ करना ही नहीं बाबू, देखना टिक करना, इस तरह के प्रश्न तो यूं ही उड़ जाते हैं। और ये जो हम मेथड अपना रहे हैं ना, ये, ये आपका थर्ड आई वाला मेथड है। इसे तो एक सेकंड में जब ज़्यादा बनाइएगा ना, एक सेकंड में बनाइएगा, लेकिन हमको लग रहा है कि आपको अभी भी समझ में नहीं आया तो एक और प्रश्न लेते हैं और आसान तरीके से समझा देते हैं। मेथड वही रहेगा, दो रूल होंगे इसमें, दोनों रूल आपको क्या करना, प्रूव कर देना। चलिए इसको बनाइए, सेम क्वेश्चन है सोनी और मोनी का, और दोनों का आयु का अंतर, यानी जो भी आएगा दोनों को घटा देना है, ज़्यादा वाले को कम वाले से घटा के आंसर बता देना। सेम क्वेश्चन है बाबू, एक सेकंड में बनेगा, बना डालो। सेम क्वेश्चन सोनी और मोनी का, सीता गीता का बना लिए, सोनी मोनी बनाइए। सेम क्वेश्चन बहुत आसान तरीके से बनना चाहिए। सेम क्वेश्चन, इस तरह के प्रश्न रहेंगे आपके, बहुत आसान तरीके से बताया जा रहा है, इससे आसान कोई तरीका नहीं, कोई फॉर्मूला हमने नहीं लगाया है, जो सामने है वही है। चलिए आपने बना लिया होगा, आंसर कमेंट सेक्शन में आपने लिख दिया होगा। चलिए अब हम बनाते हैं। एक है, एक है सोनी, दूसरी है मोनी। सोनी मोनी हमने लिख दिया। अनुपात इनका कितना है, दो अनुपात पाँच।
फार्मूला इतना ही है। अब इसमें किसी एक ही संख्या से ऊपर नीचे हमको गुणा करना है, किसी एक ही संख्या से ऊपर नीचे गुणा करना है, लेकिन इसके लिए हमें एक और सूत्र दिया गया है, मतलब किससे गुणा करें ताकि इनका उम्र आ जाए। बस यही है, ऊपर वाला सोनी का उम्र है, नीचे वाला मोनी का उम्र है, केवल संख्या से गुणा कर देंगे दोनों का उम्र पता, पता चल जाएगा। जब दोनों का उम्र पता चल जाएगा उसका अंतर निकाल हुए, उसका जो भी निकालना है वो भी निकाल के दे सकते हैं। अब देखिए सोनी का उम्र इसमें दो वर्ष दिया है, मोनी का पाँच वर्ष दिया है। अब दोनों में किसी एक संख्या से हमको गुणा करना है। गुणा करने का दिया है दूसरा रूल कि दोनों का आयु का गुणनफल, यानी अगर हम सोनी गुणे मोनी करें, सोनी और मोनी करें, सोनी गुणे मोनी करें, दोनों का गुणनफल मतलब दोनों को गुणा करेंगे कितना प्राप्त हो जाए, चालीस प्राप्त हो जाए। ये लिखा है, को लिख दिया हमने सोनी और मोनी दोनों का उम्र को हमने गुणा किया, चालीस प्राप्त हो गया। अब चालीस प्राप्त हो गया कि ऐसी किस संख्या से ऊपर नीचे गुणा करें कि दोनों को अगर गुणा करते हैं तो चालीस आ जाए। दोनों के उम्र को गुणा करेंगे, मान लीजिए ऊपर में दो है नीचे में पाँच है, अब यहाँ दो और पाँच, सोनी का उम्र दो लिख दें और पाँच लिख दें तो चालीस आएगा, नहीं आएगा। आप कहिएगा सर कहाँ आ रहा है, पाँच दूना दस आएगा। वो किसी न किसी संख्या से गुणा करके हमको चालीस प्राप्त करना है। अब किस संख्या से गुणा होगा इसके लिए हम चालीस का क्या निकाल देंगे, एलसीएम निकालेंगे। एलसीएम निकालेंगे तो लास्ट वाला गुणा नहीं करेंगे, केवल उसका डिजाइन बना देंगे। ये हो गया चालीस, चालीस को ऐसे हमने किया। अब चालीस में एक पाँच से गुणा कर देते हैं, दूसरा दो से, क्योंकि ये दोनों तो संख्या है ही, तो एक पाँच रखते हैं तो पाँच, तो ये हो जाएगा पाँच से गुणा करेंगे भाग देंगे तो कितना होगा, आठ पच्चीस चालीस, आठ गया। फिर कितना से करेंगे बाबू, अब अब कितना से करेंगे तो पाँच आठ पच्चीस चालीस हो गए, फिर दो रखते हैं क्योंकि दो इसमें है, तो दो रखेंगे तो ये कटेगा कितना बार में, चार, दो रखेंगे आ गया चार। अब ये पाँच दो आ गया, देखिए ध्यान से, ये पाँच आ गया, दो आ गया। अब कितना, अब सबसे कम संख्या से भाग देंगे, दो से दिए दो दो, यानी यहाँ भी दो आ गया, अब यहाँ भी दो आ गया, यहाँ भी दो आ गया, यानी पाँच दो तो दे दिया, लेकिन ऊपर नीचे अगर हम दो और दो से गुणा कर दें तो निश्चित रूप से आपका आंसर आ जाएगा। यानी ऊपर में दो से गुणा किया हमने, नीचे में दो से गुणा किया, दोनों एक ही बराबर संख्या है। देखिए एक ही, यहाँ भी एक ही संख्या आएगा, एक यहाँ आएगा, एक यहाँ आएगा, तो दोनों एक ही संख्या है। और ये पाँच दो पहले से दिया है, पाँच दो वैसे ही छोड़ दिए। ठीक है, क्लियर समझिएगा, यही फंडा है। पाँच दो पहले से लिखा है इसलिए हम पाँच दो का दे के हम पहले निकाल लिए। एलसीएम जैसे निकलता है, जिससे भाग लगता है उसी से भाग देते हैं ना, चालीस को पाँच से भाग दिया तो ये आया है। मतलब एक तरह से कहा जाए कि चालीस का गुणनखंड निकाल के दे दीजिए हमको। चालीस का क्या हम निकाल रहे हैं, इस तरीके से गुणनखंड निकाल रहे हैं, जिसे भाषा में कहा जाता है। हम इजी स्टेप में बता रहे हैं ताकि कोई भी भाषा, कोई भी शब्द आपका दिक्कत नहीं करे। पाँच से भी गुणा हो जाएगा चालीस में, दो से भी हो जाएगा, फिर दो से भी हो जाएगा, दो से हो जाएगा, इसके अतिरिक्त और भी हो जाएगा, लेकिन हम सबसे छोटी संख्या ज्ञात कर रहे हैं, इसलिए पाँच दो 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 सबको गुणा कीजिएगा तो आपका प्राप्त हो जाएगा चालीस। ठीक है, तो इस तरीके से आपको निकालना है। तो ये हो गया, पाँच दे दिया, फिर दो दे दिया, बच गए दो संख्या को, दो संख्या को ऊपर नीचे हम गुणा कर दिए।
ठीक है, अब इसको गुणा करने पे जो आएगा वो करेक्ट आपका आंसर भी हो जाएगा, दो दो चार हो जाएगा और ये पाँच दूना दस हो जाएगा, यानी दस और चार जो है वो उनकी उम्र है। सीता का उम्र मैं आपसे पूछूं कि वर्तमान उम्र सीता का कितना है बताइए, तो आपका ये चार वर्ष, और ये मीना है, हाँ मोनी है, और M for Moni, sorry Sita हमने कह दिया, इसका नाम क्या है, सोनी है, एस लिखा था। तो सोनी का उम्र कितना है, तो आप कहिएगा सर सोनी का उम्र चार वर्ष, बिल्कुल सही, क्योंकि इसके सामने कितना है चार। अब हम पूछेंगे मोनी का उम्र कितना है बताइए, तो आप कहिएगा सर दस वर्ष। अब दोनों का अंतर, आयु का अंतर बताइए, इनकी आयु का अंतर कितना है, तो आप कहिए सर दस में से चार घटा दीजिए, जो आएगा आंसर हो जाएगा। बिल्कुल सही, आपसे तेज तरह कोई हो ही नहीं सकता। दस में से चार घटाया क्या आएगा बाबू, दस में से चार, दस में से चार, जल्दी कमेंट सेक्शन में छः, बिल्कुल। कुछ करना है ना, कुछ नहीं करना, बस ठीक करना, आगे बढ़ना है। और इस तरह के प्रश्न रहेंगे, और ये मैथ के प्रश्न है, कुछ गेस नहीं करना, केवल बनाना है। चलिए अगला क्वेश्चन, थोड़ा सा और ऊपर कर देता हूँ, दिक्कत नहीं। चलो, दो व्यक्तियों ए और बी की आयु का जोड़ पचास वर्ष है। बढ़िया सा प्रश्न, और इसमें दिया ऑप्शन, ऑप्शन से डायरेक्ट टिक कर लेंगे, बन जाएगा। ए और बी का मैं बनाता हूं, पहले जो कंडीशन है वो मैं लिख देता हूं। जोड़ इन्होंने कहा कि ए प्लस बी बराबर इन्होंने कहा फिफ्टी, इसी पे बन जाता है, लेकिन सबका जोड़ देखिएगा ना, तीस बीस पचास, पैंतीस पंद्रह पचास, पैंतीस पाँच चालीस दस पचास, अड़तीस बारह पचास, पचास होगा दस, चालीस दस पचास, ये सबका जोड़ जो है ना पचास है, तो पहला कंडीशन आराम से ये फुलफिल कर लेता है, लेकिन दूसरा वाला कंडीशन में फंस जाएगा, वहीं से ऑप्शन कट जाएगा। ये भी मतलब दोनों का उम्र क्या है, सबका पचास है। अब ये देखना है, देखना क्या है कि पांच वर्ष पूर्व उनकी आयु का अनुपात पांच अनुपात तीन था, पांच वर्ष पूर्व। एक तो फॉर्मूला ये हो गया, दूसरा फॉर्मूला इन्होंने कहा कि पांच वर्ष पूर्व, मैं यहाँ करता हूँ वैसे, वैसे इसका जरूरत तो पड़ेगा नहीं क्योंकि ये तो प्रूफ हो गया, पहला वाला फॉर्मूला प्रूफ हो गया कि सबका वही आ रहा है। तो दूसरा मैं यहाँ लिखता हूँ, दूसरा इसके नीचे, तो दूसरा इनका रूल क्या है, पांच वर्ष पूर्व, पूर्व यानी माइनस अगर मैं पांच करूं, माइनस कितना करूं, जो भी संख्या उसमें से माइनस पांच करूं, तो ये प्रूफ क्या करना चाहिए, जो भी संख्या है, ये जो ऑप्शन में दिया ना, इसमें से अगर मैं पांच घटाऊं दोनों में से, तीस में से पांच गया पच्चीस, अब बीस में से पांच गया पंद्रह, तो दोनों में से घटाऊं तो मुझे क्या प्राप्त हो, तो पांच बटे तीन प्राप्त हो। पांच अनुपात तीन का मतलब क्या हो, इसका अनुपात का मतलब पांच बटे तीन, यही लिखा पांच बटे तीन, यानी जिस संख्या में से तीस और तीस में से पांच घटाना है, बीस में से पांच घटाना है, क्योंकि पांच वर्ष पूर्व का रहा है। अब जोड़ना कब होता, पांच वर्ष बाद लिखा होता तो पूर्व लिखेगा यानी घटेगा, तो पांच वर्ष पूर्व यानी अगर मैं किसी भी ऑप्शन में माइनस पांच करता हूं दोनों संख्या में, दोनों का उम्र में माइनस पांच करता हूं तो वो पांच बटे तीन आ जाना चाहिए, जिसमें आ जाएगा वो करेक्ट आंसर है। पहले मैं घटाता हूं, पहले मैं घटाता हूं कि ये कितना है, तीस है, तीस में से पांच घटाऊंगा तो बब्बू कितना आएगा, पहला वाला बना रहा हूं, तीस में से पांच घटाएंगे कितना आएगा, तो आपका ये सर पच्चीस, गुड, वेरी गुड। बीस में से पाँच घटाइएगा तो कितना आएगा? तो बीस में से पाँच सर पंद्रह आता है, घटाइए पाँच बटे तीन आ रहा है कि नहीं? तो आप कहिएगा सर पच्चा पच्चीस, पाँच तीन पंद्रह, बिल्कुल सही, पाँच तीन आ गया, ये भी पाँच तीन आ गया, आपका करेक्ट आंसर यही होगा, क नंबर। बताइए कौन सा मैं इसमें दूसरा दूसरा ऑप्शन बनाऊं जिससे ये पता चले कि ये आंसर नहीं होगा। कोई भी ऑप्शन आप बना के देखिए, कोई नहीं होगा। जैसे मैं मैं लास्ट वाला बना देता हूँ, कौन बनाऊं बताइए, जो कहिए ख नंबर बना दूं, चलिए ख बना देता हूँ। ख में देखिए पाँच घटाइए, पाँच वर्ष पूर्व कर रहा है इसलिए पाँच में घटा रहा हूँ, तो पैंतीस में से पाँच गया, तो पैंतीस में से पाँच गया सर तीस आया, पंद्रह में से पाँच घटाइए तो पंद्रह में से पाँच गया सर दस आया, काटिए पाँच बटे तीन के रूप में आ रहा है, आप कहिएगा सर ये दस आएगा, दस तैंतीस, तीन बटे एक के रूप में आ रहा है। कैसे मान लो कि ये ऑप्शन होगा, मुझे पाँच बटे तीन चाहिए बाबू, घटाने के बाद पाँच बटे तीन आ गया वही आंसर, यानी मैं चल जाऊँ का नंबर के साथ, तो आपका ये सर चल जाइए, तो बिल्कुल सही होगा। बाकी सब आप बना लीजिएगा ना, बहुत आसान है बाबू, इससे आसान तरीका को दुनिया का कोई तरीका नहीं बता सकता। चलिए अगला, पिता पुत्र की आयु का अनुपात सात अनुपात तीन है, उनकी आयु का गुणनफल इतना है, छह वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात क्या होगा? क्या बेहतरीन सब प्रश्न, वही प्रश्न जो गुणनफल वाला था, लेकिन इन्हें के जोड़ वाला नहीं चाहिए, इन्हें छह वर्ष जोड़ दीजिए, ऊपर नीचे जोड़ दीजिए, कुछ नहीं करना, काट के लिख दीजिए, आ जाएगा आंसर। जल्दी कीजिए, बन जाएगा आपसे, बनाइए तेईस से, मैं बनाऊं? चलिए हम बनाते हैं, लेकिन आप कॉपी पेन ले लीजिए, इससे आसान तरीका क्या हो सकता है। कुछ नहीं करना बाबू, पिता पुत्र लिखा, पिता को हम कहते हैं एफ, एफ फॉर फादर, बेटे को क्या कहते हैं बाबू, एस कहते हैं। ये आपको फादर और ये सन वाला बेटा जो होता है ना, वो नहीं आता होगा ना, तो आप पिता और पुत्र भी लिख सकते हैं। एफ एस इसलिए लिख रहा हूं क्योंकि मुझे छोटा सा जगह मिला, इसी जगह में उंगली से हमें लिख के बनाना पड़ता है, ऐसा नहीं कि कलम से लिख के बना, उंगली से लिख के आराम से बना रहा हूँ, ठीक है। तो ये वो चलता भी देखते ही कि कैसे उंगली चलता है, तो ये थोड़ा सा मेरा प्रॉब्लम होते हुए भी इस तरीके से मैं लिख के पढ़ा रहा हूँ। तो आप जो भी लिखना चाहें, पिता पूरा बड़ा सा लिखिए, पुत्र बड़ा सा लिखिए, क्योंकि आपको कहीं दूसरे जगह हम आपको लाइव दे रहे हैं, बच्चे का डिमांड है, बनाना जरूरी है, संडे भी है वैसे। कि आयु का अनुपात कितना है, फादर और एस लिख दिया हमने, बट्टा में लिखता हूँ, मुझे अनुपात से कोई मतलब नहीं, एफ, एफ अनुपात एस, तो एफ अनुपात का मतलब होता है बट्टा एस। अब इधर क्या लिखा है इन्होंने, ऊपर में सात नीचे में तीन। मैं पूछूं कि पिता का उम्र बता दीजिए अभी कितना है, कुछ सात कहिएगा। पुत्र का उम्र मैं आप, आपसे पूछूं कितना है, तो कहिएगा तीन। ऊपर वाला ऊपर का उम्र है, नीचे वाला नीचे का उम्र है। अब इसमें किसी न किसी संख्या से गुणा करेंगे, गुणा करने के बाद डायरेक्ट आंसर आपका आ जाएगा। डायरेक्ट मतलब उम्र पता चल जाएगा वर्तमान, किसी न किसी संख्या से गुणा करना है। अब देखिए उनकी आयु का गुणनफल, यानी अगर बेटे का आयु का मैं गुणनफल करूं पुत्र के आयु से मैं दोनों का गुणा करूँ एफ और एस को, तो ये कहते हैं सात सौ छप्पन आएगा। कितना बाबू आएगा? दोनों का गुणनफल कितना है? सात सौ छप्पन, यानी दोनों का उम्र का गुणनफल करें तो सात सौ छप्पन आएगा, यही बताया उन्होंने। तो हम, हमको क्या डर है, सात सौ छप्पन को हमको क्या करना है, आराम से एलसीएम जैसे निकालते हैं वैसे निकाल देना है। सबसे पहले किससे लेके जाऊं, सात से लेके जाता हूँ, छोटा भी संख्या हो जाएगा। सात से लेके जाऊंगा तो सात कम सात, और दोनों संख्या एक साथ है तो जीरो और आठ, जीरो और आठ। सात से लेके गया हूँ, सात से लेके गया हूँ, एक सौ आठ आएगा, नहीं होगा तो आपको जीरो क्यों लगाया हूँ, तो बाबू फिर से भाग बताना पड़ेगा। जीरो इसलिए मैं लगाया हूँ क्योंकि दो संख्या एक साथ कट रहा है इसलिए जीरो। अब अप्रूव भी करना है, एक सौ, एक सौ आठ में सात से गुणा करके देखिएगा तो सात सौ छप्पन आएगा। अगर अट्ठारह लिखिएगा सात से गुणा कीजिएगा तो सात सौ छप्पन नहीं आएगा, ये प्रूफ भी हो जाएगा। तो आप भाग देखिए अलग से देखते रहिएगा, ये तो थोड़ा बहुत आना चाहिए एलसीएम वगैरह बाबू। तो ये सात हो गया। अब किस संख्या से भाग दो, सात हमने लिख दिया, ये वाला संख्या हमने कर दिया, दूसरे वाला संख्या करेंगे तीन वाला, तो तीन से भाग देंगे, ये हो गया तीन त्रिका नौ और इधर गया आठ, तो आठ हो गया अठारह, छः त्रिका अठारह, यानी सात तीन का खेला खत्म और सात तीन आ भी गया। अब जो भी संख्या आएगा उससे गुणा होगा, लेकिन याद रखिएगा जोड़ा होना चाहिए। अब किससे जाएगा, को मैं इधर दे दूं क्या इस साइड में छत्तीस, चलिए एक और संख्या दे देते हैं। ये छत्तीस आया, छत्तीस को भाग देने के लिए अब छोटी से छोटी संख्या से अब ये करेंगे, तो दो से लेके जाएंगे, तो दो से लेके गए तो ये आ गया अठारह। अब मैं बाबू इधर बना देता हूँ, आया है कितना अठारह। अठारह को किससे लेके जाऊंगा, दो से, तो दो से लेके जाऊंगा, ये हो जाएगा नौ, ये हो गया तीन से तीन। अब देखिए संख्या क्या बच रहा है, सात तीन तो हमने यूज कर लिया है, अब बच क्या रहा है, तो यहाँ बच रहा है दो, फिर बच रहा है दो, फिर बच रहा है तीन, फिर बच रहा है तीन। आज सब जोड़ा में लेंगे, तो जोड़ा में लेंगे तो एक दो ये, एक दो वो, यानी ऊपर में हम दो से गुणा कर दिए, फिर नीचे में दो से, ये दो है, ये दो है, दोनों दो खत्म। अब फिर किससे गुणा करेंगे, ऊपर में तीन से, फिर नीचे में तीन से। अब जो आएगा वो करेक्ट आंसर हो जाएगा, निश्चित रूप से आंसर वही होगा। आंसर मतलब इनका वर्तमान आयु निकल जाएगा, ठीक है। अब देखिए, अब इसको गुणा करना है तो या तो डायरेक्ट सात से तीन दूना छः, ये भी तीन दूना छः ही होगा, तो या तो सात गुणे छः कर दीजिए, नहीं कि सात दो फिर तीन से गुणा कीजिए, सब एक ही है। को सात छक बयालीस ऊपर में होगा और ये नीचे में कितना हो जाएगा, और नीचे में हो जाएगा आपका तीन छः, को छः त्रिक अठारह। गुणा कीजिए आप, गुणा कीजिएगा तो ऐसे कीजिएगा, सात दूनी चौदह, चौदह अठाईस चौत्तीस बयालीस ऊपर में, और फिर नीचे में गुणा कीजिएगा तीन दूनी छः, छः त्रिक अठारह। हम तो जानते हैं, आपको समझाने के लिए हम इतना लिखे हैं, नहीं तो हम डायरेक्टली लिखते हैं दो दो है ना, तो जोड़ा बन गया, दो हो गया, और तीन तीन है जोड़ा बन गया, तीन हो गया, को ऊपर में दो और तीन से आपस में गुणा कर दिए छः, यानी छः से ऊपर नीचे गुणा कर दिए, एक सेकंड में बनाते हैं।
लेकिन आपको समझाने के लिए लिखना पड़ता है, यहाँ दो फिर यहाँ दो, एक ये दो ऊपर, एक दूसरा वाला दो नीचे हमने लिखे हैं, फिर तीसरा वाला मतलब ये तीन ऊपर लिखे हैं, ये तीन नीचे हमने लिखे हैं। ये दिखाने के लिए लिखता हूँ मैं ताकि बहुत आसान लगे आपको। चलिए ये हो गया इसका वर्तमान आयु। वर्तमान आयु वो प्राप्त हो गया बयालीस और अठारह, बयालीस अठारह वर्तमान आयु है। लेकिन इन्होंने पूछा है छः वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात क्या होगा। अगर पूछा होता वर्तमान आयु का अनुपात क्या होगा तो बयालीस अठारह होता, काट के लिख देते जितना भी कटता। लेकिन इन्होंने पूछा है छः वर्ष बाद, छः वर्ष बाद, छः वर्ष बाद उनका आयु का अनुपात। अब इसमें एक और चीज़ हम जो कह रहे थे काट के लिख देते, काट के लिखेंगे फिर सात तीन आ जाएगा, वो काट के नहीं पूछता, या तो पूछता फादर की वर्तमान आयु बताइए, तो आप बता सकते हैं फादर की वर्तमान आयु क्या है कमेंट सेक्शन में, तो आप कहिएगा सर बयालीस है। और बेटे का वर्तमान आयु कितना है, तो आप कहिएगा सर अठारह है, क्योंकि ये गुणा करने के बाद जो संख्या था यही वर्तमान आयु है। अब इसमें कह रहा है छः वर्ष बाद, छः वर्ष बाद का मतलब, बाद मतलब छः प्लस, फिर यहाँ भी छः प्लस, अब जोड़िए बयालीस छः कितना होता है बाबू, बयालीस छः अड़तालीस, इधर जोड़िए अठारह और छः, अठारह छः कितना हो जाएगा, अठारह दो बीस चार चौबीस, ये हो गया चौबीस बट्टे सॉरी अड़तालीस बट्टे चौबीस, ये आ गया आपका आंसर अड़तालीस बट्टे चौबीस। अब देखिएगा किसी में अड़तालीस बट्टे चौबीस नहीं दिया तो काटा जाएगा, को आप कहिएगा सर ये कटेगा चौबीस दूना अड़तालीस होता है सर, एक दो, यानी दो अनुपात एक आंसर, दो अनुपात एक आंसर आया कितना था बाबू, एक आया था आपका अड़तालीस, दूसरा आया था चौबीस। अब इसको काट रहा है तो ये एक बार में कट जा रहा है, चौबीस एकम चौबीस, चौबीस दूना अड़तालीस, तो दो अनुपात एक, जहां आपका दो अनुपात एक होगा, दो बटे एक आया ना, तो दो बटे एक इसका मतलब होता है बट्टा वाला का मतलब ये दो डॉट होता है, ये अनुपात दो अनुपात एक, ये आंसर कौन है, का नंबर है। कुछ करना ही नहीं है, कुछ भी पूछो ना इसमें, आप तो सोचिएगा तो पूछो ना यार, क्या पूछना है। देखिए अगला सवाल, अनिल की उम्र सुनीता के उम्र से दुगुनी है, तीन वर्ष पहले उसकी उम्र सुनीता के उम्र से तीन गुनी थी, अनिल की वर्तमान आयु क्या है। ऑप्शन से देखेंगे, डायरेक्ट टिक कर देंगे, आगे बढ़ जाएंगे, कुछ करना ही नहीं है, डायरेक्ट टिक करके आगे बढ़ जाएंगे। देखिए कैसे, दो फॉर्मूला, दो इन्होंने कंडीशन लगाया है। एक कंडीशन है कि अनिल की उम्र सीता की उम्र, अनिल मतलब ए और सीता मतलब सॉरी सुनीता, सुनीता मतलब एस, यही है। अब ये कह रहे सीता के उम्र से दोगुनी है, दोगुनी है मतलब अगर हम इसका मान आ, सीता का, सीता चाहे जो भी है सुनीता, सुनीता का कितना रखें, एक रखें, तो अनिल का उम्र कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। इतना कंडीशन पता है, एक्स वाई छोड़िए ना, इसी पे बैठा दे। दोगुना का मतलब क्या है, दो एक गुना का मतलब एक, यानी अगर सीता का उम्र एक है तो अनिल, सीता नहीं सुनीता का उम्र एक है तो अनिल का उम्र कितना है? दो। ठीक है, ये हो गया पहला कंडीशन। दूसरा, तीन वर्ष पहले, तीन वर्ष पहले का मतलब क्या, थ्री माइनस करें इनकी उम्र में, थ्री माइनस करें इनके उम्र में तो मुझे क्या प्राप्त होगा, तो ए बटे एस है, तो मुझे प्राप्त हो जाएगा तीन वर्ष माइनस करने के बाद सुनीता की उम्र से तीन गुनी थी, यानी ये हो जाएगा अगर एक तो ऊपर वाला कितना होना चाहिए तीन। यही कंडीशन है, बस ये इतना आ गया, आंसर हो जाएगा। आप किसी भी ऑप्शन में बैठाइए, जैसे मैं ऑप्शन नंबर ख लेता हूँ, जो भी लेना है ले लीजिएगा, मैं ख लेता हूँ, ख से देखता हूँ, ग देखूंगा, फिर घ देखूंगा, नहीं होगा तो फिर क देखूंगा। चलिए देखते हैं किससे आंसर आता है। तो मैं पहले वाले से देखता हूँ कि इसका आंसर ये आ रहा है या नहीं। तो आठ वर्ष अगर लेता हूँ तो आठ वर्ष करने के लिए मुझे क्या करना होगा, आठ वर्ष करने के लिए अनिल की वर्तमान आयु कितना है, अगर मैं आठ वर्ष लेता हूँ, अनिल कौन है, अनिल ऊपर वाला है, तो मैं ऐसी संख्या से गुणा करूं कि जिसका उम्र, अनिल का उम्र आठ आ जाए। तो अनिल का उम्र आठ लाने के लिए अगर दो बटे एक है तो अनिल का वर्तमान आयु, वर्तमान आयु आठ रखने के लिए किससे गुणा करूंगा, तो आप कहिएगा सर चार से गुणा कर दीजिए आठ आ जाएगा। तो नीचे भी मुझे चार से ही, उसी संख्या से गुणा होता ही है, चार से गुणा कर, ये आठ आ गया, नीचे में चार आ गया, ये आठ आ गया, नीचे में चार आ गया। अब तीन घटा के देखना है कि तीन बटे एक आ रहा है कि नहीं, तीन घटा के देखना है कि तीन बटे एक आ रहा है कि नहीं। तो तीन घटाएंगे, तीन घटाएंगे, इसमें तीन घटाएंगे, नीचे में भी तीन घटाएंगे, क्योंकि तीन वर्ष पहले का भी कंडीशन लिखते हैं, दो कंडीशन लिखेगा ही। तो ऊपर में आ गया पाँच और नीचे में अब वो कितना आ जाएगा, ये घटाव है तो ये हो जाएगा पाँच आ गया और ये होगा एक आ गया। अब पाँच बटे एक, लेकिन हमें कितना चाहिए, तीन बटे एक चाहिए, तो ये आठ वाला नहीं होगा। क्लियर समझ गए, आठ नहीं होगा। अब इसे क्या करते हैं, हटा देते हैं, हटा रहे, अब ये ऐसे रख देते हैं। अब कौन सा लें, मान लीजिए बारह लेते हैं तो ऊपर में बारह रख दिए, नीचे में भी कितना रखेंगे, सॉरी बारह क्यों रखेंगे। अब किस संख्या से गुणा करें कि बारह वर्ष हो जाए, किस संख्या से गुणा करें कि बारह वर्ष हो जाए, तो आप कहिएगा सर छः से गुणा कर दीजिए, नीचे भी छः से गुणा कर दीजिए, तो ऊपर में आपका आ गया बारह वर्ष। अनिल का उम्र कितना हो गया, बारह वर्ष, ये कंडीशन पूरा। नीचे वाला कितना हो गया, छः। अब इसको क्या करेंगे, इस कंडीशन पे लाने की कोशिश करेंगे, तीन घटाएंगे तो बारह में से तीन गया, बारह में से तीन जाएगा तो आपका आएगा नौ, और नीचे वाला कितना हो जाएगा, नीचे वाला छः है तो छः में से तीन गया तीन। अब इसको काट के देखिए, तीन एकम तीन, तीन त्रिका नौ, ये बिल्कुल सही हो रहा है, तीन बट्टे एक आ गया आपका, तीन बट्टे एक आ गया ना, तीन एकम तीन, तीन त्रिका नौ। बारह में से हमने क्या घटाया, तीन घटाया, इसमें से भी तीन घटाया हमने, तीन बट्टे एक आ गया। तो करेक्ट आंसर आपका कौन सा होगा, बारह वर्ष। अगला ऑप्शन आपको खुद से ट्राई करना है, अब बिना प्रैक्टिस से ये नहीं बनेगा। चलिए अगला प्रश्न, इसके बाद कितना है? दो। दो और प्रश्न है, चलिए इसको कर लेंगे इसी वीडियो में। दो भाइयों की आयु का अनुपात पाँच आठ है और उनकी आयु में अंतर बारह है, तो उनकी आयु ज्ञात करें। ऑप्शन से देखेंगे, टिक करेंगे, आगे बढ़ जाएंगे, बहुत आसान है। दो भाई है, एक तो फर्स्ट ब्रदर है, अच्छा एफ बी बन गया, फर्स्ट ब्रदर एफ बी, और एक है एस बी। अब एस बी आई मत समझिएगा, एफ बी मत समझिएगा, ठीक है। एफ बी फेसबुक और एस बी स्टेट बैंक। चलिए ये दोनों है, फर्स्ट ब्रदर हो गया, सेकंड ब्रदर हो गए। अब इनका अनुपात कितना है बाबू? इनका अनुपात है पाँच बटे आठ। इनका अनुपात कितना है? पाँच बटे आठ। उनकी आयु में अंतर बारह है, इनकी आयु में अंतर कितना है? बारह है। बारह कहने का मतलब ये कंडीशन ये हो गया, F B minus S B बराबर बारह, यानी दोनों के उम्र घटाएंगे तो कितना आएगा? बारह आएगा। क्लियर हो गया। अब उनकी उम्र ज्ञात करना है, उम्र ज्ञात करना है, उम्र दिया हुआ है, केवल बैठा देना है। अब बैठाना किस पे है? क नंबर ले लीजिए, ख नंबर ले लीजिए, ग घ जिसका मर्जी उसका ले लीजिए। चलिए क से चलते, थोड़ा सा संख्या ठीक लग रहा है, लेकिन दोनों में घटा के देखते हैं कि आ रहा है कि नहीं। बारह को बत्तीस में से बीस घटाएंगे तो बारह आएगा। बत्तीस में से बीस घटाएंगे, बत्तीस में से बीस घटाएंगे तो निश्चित रूप से बारह आ जाएगा। अट्ठाईस में से सोलह घटाते हैं तो बारह आएगा, छः दो आठ, ये भी आ जाएगा। अट्ठाईस में से तीस घटाते हैं तो बारह आएगा, ये नहीं होगा। देखिए पहली बार ऐसा संख्या मिला है जो घटाने पे, यानी इस वाले कंडीशन पे बारह नहीं आ रहा है, तो ये हट गया। चौत <coughs> चौंतीस में से बाईस घटाएंगे तो बारह आएगा, ये भी बारह आ जाएगा, यानी एक ऑप्शन छोड़ के ये तीनों में से कोई एक होगा। चलिए ये कंडीशन प्रूव हो गया, ये हो जाएगा। ये कैसे घटा रहे हैं? तो तीस में से हमने कहा अट्ठाईस घटाइए, ये घटाव आने पे बारह आना चाहिए, लेकिन ये अट्ठाईस था और ये तीस था, तो दोनों घटाने पे दो आ रहा है, जिसके कारण ये नहीं होगा। बाकी सबको घटाइएगा ना ऊपर नीचे करके, जैसे बत्तीस है और यहाँ हमने क्या घटाया बारह, अब इसको घटाइएगा तो सॉरी बत्तीस है और नीचे में ये वाला संख्या, दूसरा वाला संख्या घटा रहे हैं, बीस घटा रहे हैं, घटाइए, दो, दो में से जीरो गया दो, तीन में से दो गया एक, बारह आ गया, ये आ गया। अब बीस और बत्तीस है, बीस बत्तीस को फॉर्म में रखना है जो पाँच आठ आ जाए, तो बीस बत्तीस को फॉर्म में रखना है जो पाँच आठ के रूप में आ जाए, तो ऐसी कोई संख्या हमको लिखना होगा जो पाँच आठ आ जाए, ठीक है। तो इसमें किसी भी ना किसी संख्या से गुणा कर देंगे जो, आ, जो बीस और बत्तीस प्राप्त हो जाए, या इसको काटेंगे तो पाँच आठ आ जाना चाहिए। जैसे बीस और बत्तीस है ना, या तो यहाँ किसी संख्या से गुणा करके इतना ला दीजिए, नहीं तो आपस में काट के पाँच बाई आठ ला दीजिएगा। हम काटिए के लेके आते हैं कि पाँच बाई आठ आएगा, तो ऊपर से गुणा करेंगे, ऊपर से भाग देंगे चार से, तो चार पच्चे बीस, चार पच्चे बीस, और ये चार के पहाड़ा में कितना बार में आएगा बत्तीस, तो चार का चार, चार आठ, चार बारह, चार चौका सोलह, चार पच्चीस बीस, चार चौका चौबीस, चार सत्ते अट्ठाईस, चार अट्ठे बत्तीस, पाँच, पाँच नहीं आठ, चार अट्ठे बत्तीस यानी आठ आ गया, तो पाँच बाई आठ। ये कंडीशन आपका ये वाला पहला ही ऑप्शन फुलफिल कर रहा है। दूसरे का चेक कर लेते केवल चेक करने के लिए, सोलह अट्ठाईस, सोलह और कितना दिया है अट्ठाईस। अब इसको भाग देके देखिए चार से कटेगा, चार चौका सोलह, देखिए ऊपर में ही चार आ गया और नीचे भाग दीजिएगा दूसरा का पाँच आ ही नहीं रहा, क्योंकि पाँच बाई अठारह लेके आना, यही कंडीशन है इसका, पाँच बाई अठारह लेके आना है तो किसी में नहीं आएगा, इसी में आएगा वो करेक्ट आंसर। इसको भाग दीजिएगा, ऊपर में चार आ गया और ये ये हो जाएगा सात, चार बट्टे सात को चार बट्टे सात नहीं ना लेके आना है, पाँच बाई आठ लेके आना है, तो आपको करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा बीस बत्तीस। और भी बना के देख लीजिएगा, कोई नहीं होगा। चलिए ये लास्ट क्वेश्चन है और इजीली तरीके से करेंगे और इस तरह का भी प्रश्न पूछा जाएगा। चार वर्ष पहले माइनस चार बराबर, बराबर नहीं मतलब माइनस चार करेंगे तो ए और बी का अनुपात होना चाहिए नौ अनुपात ग्यारह, कंडीशन नंबर वन, यानी नौ बट्टे ग्यारह, रुक जाइए बट्टे में लिखे अनुपात में नहीं, नौ बट्टे ग्यारह। दूसरा है छः वर्ष बाद, यानी अगर हम प्लस छः करें, इधर भी प्लस लिखिए चाहे उधर भी लिखिए, कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो ए और बी का अनुपात, ए और बी का अनुपात हो जाएगा सात बट्टे आठ। जो भी ऑप्शन दोनों कंडीशन को पूरा करेंगे तो वो क्या हो जाएंगे, मेरे करेक्ट आंसर हो जाएंगे। तो बी का वर्तमान, बी का आयु ज्ञात कीजिए। बी का आयु को बी का आयु मान लीजिए बाईस रखते हैं, बी का आयु कितना रखेंगे, बाईस रखेंगे, देखते हैं ये फुलफिल होता है कि नहीं। बी का आयु बाईस, तो बी का आयु बाईस रखने से पहले मान लीजिए पहले वाले ऑप्शन में रखते हैं बी का आयु बाईस, तो पहले वाले में बी का आयु बाईस रखने के लिए कितना कितना होगा, बाईस तो आपका वर्तमान आयु हो गया, तो उसमें से चार घटाना है, इधर प्लस छः कर देना है, तभी ये प्रूफ होगा। तो इसमें क्या करते हैं, पहले बाईस में से चार घटाते हैं, तो बाईस में से चार घटाएंगे तो कितना आएगा, बाईस चार माइनस कीजिए तो ये हो जाएगा दो इधर खत्म हो गया, यानी ये हो गया बीस, बीस में से दो गया अठारह, यानी ऊपर में कितना, सॉरी बी का आयु कितना आ जाएगा अठारह, बी का आयु कितना आएगा अठारह। अब ग्यारह के पहाड़ा में क्या अठारह है, ध्यान से समझिए, फिर से समझा रहा हूँ। वर्तमान आयु बी का आयु दिया है कितना, बाईस वर्ष, पहला ऑप्शन से देख रहे हैं, चेक कर रहे हैं कि ये होगा कि नहीं। तो बाईस में से ये माइनस चार कह रहा है तो माइनस चार इसमें से घटा देंगे, और ये बी का आयु है कि नीचे वाला बी का आयु है, अभी बी का आयु कितना दिखा रहा है, ग्यारह, तो ग्यारह में कुछ ना कुछ संख्या से गुणा होगा, जाहिर सी बात है। तो यहाँ बी का आयु ग्यारह दिया है, लेकिन यहाँ पे जब हम बना रहे हैं चार घटा रहे हैं तो ये कितना आ जा रहा है, अठारह आ जाना है। तो ये ऑप्शन होगा, आप कहिएगा नहीं सर बिल्कुल नहीं होगा, क्योंकि ग्यारह के पड़ा में अठारह होता ही नहीं है, तो किसी भी संख्या से गुणा करेंगे तो अठारह प्राप्त नहीं होगा। तो ये हो गया कंडीशन खत्म, और उतना खतरनाक आपसे नहीं देगा ज़्यादा उठा पटा, इसीलिए डायरेक्ट ऑप्शन पे चलना। दूसरा रखते हैं कंडीशन चौबीस, तो चौबीस के लिए यहाँ पे रख देते हैं चौबीस। रुकिए, इसको हम क्या करते हैं, मिटा देते हैं, नहीं मिटेगा अब क्या, एक और, हाँ अब इसको क्या करते हैं, चौबीस रख देते हैं। दूसरे, दूसरे ऑप्शन में क्या है, दूसरे ऑप्शन में चौबीस है, दूसरे ऑप्शन में कितना है, चौबीस। अब दूसरे ऑप्शन वाला जो हम उठा रहे चौबीस को, चौबीस में से कितना घटाना है, माइनस चार, माइनस चार घटा दिए तो ये कितना आ गया, बीस आ गया। चौबीस में से चार गया बीस, ग्यारह के पाड़े में बाबू कितना बीस है, तो आप कहिएगा सर नहीं है। अब जो उटपटांग लगेगा ना, इसी कंडीशन पे भी बैठा सकते हैं, इस वाले कंडीशन पे भी बैठा सकते हैं। ग्यारह वाले के साथ इसलिए हम रखे हैं ना कि ग्यारह सबके पाड़ा में आता नहीं, ये भी क्या हो गया, खत्म हो गया, बीस नहीं होता। अब घबराइए नहीं, तीसरे भी ऑप्शन पे चलेंगे, नहीं कोई इनमें से कोई नहीं होगा, याद रखिएगा, ये बहुत खतरनाक फॉर्मूला है ऑप्शन वाला। तो इसे क्या करते हैं, ये हटाते हैं। अब बीस, बाईस रख लिया हमने, चौबीस रख लिया, अब छब्बीस रखेंगे। छब्बीस में से कितना घटाना है, ये वाला चार घटाना है, चार घटाया। अब इसमें से घटाइएगा कितना आएगा, बाईस आ जाएगा। अब बाईस आया है तो ग्यारह के पाड़ा में बाईस है, तो आपको ये जी हाँ सर है, तो यहाँ पे दो से गुणा कीजिएगा बाईस आ जाएगा, तो दो नीचे आ गया तो ऊपर भी दो से गुणा करेंगे। तो चार वर्ष पहले, चार वर्ष पहले देखा जाए तो ए का उम्र कितना था, तो नौ दूनी अठारह वर्ष, बी का उम्र कितना था, ग्यारह दूनी बाईस वर्ष। यानी चार वर्ष पहले ए का उम्र बाबू कितना था हम पूछें या आंसर ये पूछा जाए तो अठारह वर्ष, बी का उम्र कितना था, ग्यारह दूनी बाईस वर्ष। ठीक है, आंसर तो हमें पता चल गया कि यही होगा, लेकिन ये वाला भी कंडीशन हमें फुलफिल करना सात बटे आठ आना चाहिए। तो ये हो गया कितना, ये हो गया आपका चार साल पहले का। अगर वर्तमान आयु पूछ दे, वर्तमान आयु कितना था, तो वर्तमान आयु कीजिए देंगे तो वर्तमान प्राप्त हो जाएगा अठारह, अठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, बाईस वर्ष आपका हो गया, आपका ऊपर वाले का वर्तमान और नीचे वाले का कितना हो गया, छब्बीस हो गया। यानी ए का उम्र वर्तमान आयु बाईस वर्ष, बी का वर्तमान आयु कितना हो गया, छब्बीस वर्ष। अब यही कंडीशन इस पे बैठा देंगे, प्लस छः करके को बाईस छः अट्ठाईस और नीचे वाला हो जाएगा छब्बीस, छब्बीस छः, छब्बीस छः बत्तीस। अब काटिए, सात चौका अट्ठाईस, आठ चौका बत्तीस, सात भैया अठारह, सात भैया, ये भी फॉर्मूला प्रूफ हो गया। दोनों प्रूफ करने के लिए केवल कर रहे थे, नहीं कोई ऐसे ही पता चल गया कि इसका आंसर क्या होगा, छब्बीस होगा। जब यहीं से गुणा हो गया ग्यारह दूनी बाईस, दूसरा कोई गुणा नहीं हो रहा तो यही होगा। लेकिन इनमें से कोई भी ऑप्शन नहीं था, इसीलिए हम इसको भी प्रूफ किए। हो सकता है ये कंडीशन नहीं लागू होता, सात बाई आठ नहीं आता, लेकिन नहीं आता तो क्या होता है, ये आंसर नहीं होता। इसीलिए ये प्रूफ हो गया कि ये आपका आ गया, इसका मतलब करेक्ट आंसर आपका क्या होगा, छब्बीस हो गई, सात बाई आठ आ गया, यानी इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, छब्बीस हो जाएगा। इस तरीके से आप इन सारे प्रश्नों को हल कीजिएगा, निश्चित रूप से आपको सफलता मिलेगा। मुझे लग रहा है कि इसका प्रैक्टिस अगर आप कर लेते हैं तो आपका एक या दो मार्क्स कहीं नहीं जाने वाला, और ये बार-बार पूछा गया है। तो फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक देखते रहें, बने रहें Hindi Club पे। धन्यवाद, बाय बाय।
सब्सक्राइब कीजिए Hindi Club को, दबाइए इस बेल आइकॉन को ताकि हमारा वीडियो आपको मिले सबसे पहले। शेयर करें अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी इसका लाभ उठा सके। ये सब बिल्कुल फ्री है।